मैं हूं Pankaj Patel bright for solution से। आपको आज ये AnyDesk के बारे में कुछ जानकारी देने वाला हूं। तो आइए, मैंने AnyDesk करके जो कुछ सॉफ्टवेयर रहता है remote desktop के लिए, तो ये सॉफ्टवेयर आपको देखो, ये जो मैं उसकी EXE उसका जो सॉफ्टवेयर है वो डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से आपको डाउनलोड करना रहेगा। जैसे ही आप उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपका आईडी मिल जाएंगे। तो जो भी आपको यहाँ पे आईडी मिल रहा है वो आपको सामने वाले पार्टनर को देना है, और जैसे ही सामने वाला पार्टनर यहाँ पे वो आईडी जो डालता है तो उसके बाद आप उसको कनेक्ट कर सकते हो। मान लो कि मैं ये आ, कोई ये आईडी सिलेक्ट किया, तो अभी मेरा ये क्लाइंट ऑफलाइन है तो ऐसे मैसेज आएंगे, ठीक है। Then उसके बाद ये क्लाइंट एक ऑलरेडी कनेक्टेड है, तो यहां से ये मैंने उसका नंबर डाल दिया, then यहाँ पे कनेक्ट करेंगे तो ये रिक्वेस्ट उसको पास चले जाएंगे, ठीक है। तो वहां से वो एक्सेप्ट करेगा और स्टार्ट करेंगे तो ये AnyDesk ओपन हो जाएंगे और आपका जो डेस्कटॉप है उसके कंट्रोल में चला जाएगा। तो आपको ये जो आपको सेटिस्फाइड है कि वो आपके सिस्टम में कुछ गड़बड़ी नहीं करने वाला, तभी वो आपको AnyDesk दीजिए। और आपको कुछ सपोर्ट चाहिए, उसके पास से कुछ जानकारी चाहिए, या तो वो बता रहा है तो उसका AnyDesk आप आप लीजिए, उसका नंबर लीजिए और यहाँ पे डालिए और कनेक्ट कीजिए। तो उसका सिस्टम में जो भी वो करने वाला है या तो कुछ सॉफ्टवेयर आपको दिखाने वाला है वो आपको दिखा पाएंगे। और आपके सॉफ्टवेयर में कुछ इंस्टॉलेशन करवाना है या तो कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा है और गाइड करना है तो आपका आईडी उसको देना पड़ेगा, तो ये यहां से दे सकते हैं। और उसमें यहां से पासवर्ड भी आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे मान लो कि एक बार आपने पासवर्ड सेट कर दिया, तो then यहाँ पे पासवर्ड सेट करने के बाद आप कहीं पे भी ये आईडी पासवर्ड डाल के ऑपरेट कर सकते हो, ठीक है। उसमें बहुत सारे फंक्शन दे रखे हैं, लेकिन उसमें ज्यादा जरूरत नहीं है आपको ये फंक्शन के डिप में जाने की, क्योंकि उसमें छोटा सा काम है, उसको कनेक्ट करके आपको ये कुछ डिटेल देने नहीं है। जो आपका आईडी रहता है, जो आपका आईडी देंगे तो वो उसके बाद कंट्रोल लेके सामने वाला बंदा आपका सॉफ्टवेयर देना है या तो आपके सिस्टम से कुछ डेटा उसके सिस्टम में ट्रांसफर करना है या तो कुछ गाइड करना है, वो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये AnyDesk software बहुत बढ़िया काम आता है और बहुत जगह पे यूज होता है, जो आपको remote desktop बोलते हैं। तो ये जो टीम व्यूअर है, एमी एडमिन है, उसके जैसा ये AnyDesk है, ठीक है। तो I hope, आशा रखता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा, और समझ में नहीं है भी आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो कुछ ना कुछ क्वेरी रहती है तो मैं आपको समझाने का पूरा ट्राई करता हूं। तो ये, ये उसका जो EXE है जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूं, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। Thank you for watching YouTube channel. Thank you.